नमस्कार आप सभी का पेबल्स के किचन में स्वागत है आज हम एक स्वीड डिश बनाने जा रहे हैं वो स्वीड डिश जो हर घर में आमतोर से बनता ही है और ये स्वीड डिश होता है सूजी का हलवा सूजी का हलवा आम तोर पर हम देखते हैं कि प्रशात के रूप में सर्व किया जाता है जा कोई आरती हो या पूजा हो तो हम ये सूजी का हलवा बनाते हैं बहुत सारे लोग अलग अलग प्रकार का सूजी का हलवा बनाते हैं आज हम एक बहुत सिंपल रेसिपी दिखाने जा रहे हैं सूजी का हलवा कैसे बनाना है तो चलिए देखते हैं सूजी का हलवा इस हलवा के लिए हमें चाहिए एक बॉल सूजी, एक बॉल चीनी, तीन से चार चमज घी, किस्मिस, छोटी इलाची का पावडर, बदाम की थोड़े टुकडे, थोड़े टूटी फूटी और काजू के टुकडे अब सूजी का हलवा बनाने के लिए हमें कड़ाई को गरम कर लेंगे, जब ये कड़ाई गरम हो जाए, तो हम उसमें सूजी भूनेंगे, इसको अच्छे से धीमी आँच पे भूनना है, जब तक इसका रंग ना बदल जाए, लगभग 5-7 मिनिट हमें भूनना है, हो गया है, इसको हम अलग से निकाल लेंगे, अब उसी कड़ाई में हम एक ग्लास पानी लेंगे, जितना सूजी लिया है, उतना ही हम पानी ले रहे हैं, उसमें एक कप चीनी डालेंगे, और इसको हम अच्छे से पकाएंगे, इसको हमें चाष्णी नहीं बनाना है, हमें सिर्फ चीनी को पिघल जानी है, तब तक उसको पकाना है, जब चीनी पिखल जाए तो उसमें छोटी इलाइची का पाउडर डालिए इसको मिलाते जाए हम गैस बंद कर देंगे अब हम दूसरी कड़ाई लेंगे और उसको गरम कर लेंगे उसमें दो से तीन चमच घी लेंगे घी गरम होने के बाद हम ड्राई फ्रूट्स उस घी में भून लेंगे किसमिस काजू, बदाम और टूटी फ्रूटी अब इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हम भून लेते हैं जब इनका रंग बदल जाए तो हम उसमें सूजी डालेंगे जो हमने पहले से भूनी हुई थी गैस की आँच एकदम कम होनी चाहिए अब ये ड्राई फ्रूट्स और सूजी को अच्छे से हिलाना है अच्छे से मिक्स हो जाए लगबग दो से तीन मिनिट आप उसको भून लीजे अब हमने जो शकर का पानी बना के रखा था वो हम धीरे धीरे डालेंगे पहले थोड़ा सा डालेंगे उसको अच्छे से मिलाएंगे अब कंड लगातार उसको चलाते जाइए इसमें गुटलया नहीं बननी चाहिए अब इसमें बाकी का पानी धीरे-धीरे मिलाते जाइए और चलाते जाइए अब हमें तीन से चार मिनिट तक उसको हिलाना है कंटिनेवसली लगातार जिसे सूजी भी पक जाए देखे अभी पानी पुरा सूप चुका है और सूजी कड़ाई छोड़ने लगा है इसका मतलब हमारा सूजी का तयार सूजी का हलवा तयार है यह है तयार हमारा सूजी का हलवा इसको हम सजावट के लिए ड्राइफ रूट से सजा सकते हैं और थोड़े से टूटी-फूटी और काजू किसमिस बदाम से इसको सजा सकते हैं यह है मैं रेडी सूजी का हलवा तो दोस्तों आपने देखा अगर आपके घर में सूजी है शक्कर है तो बहुत आसानी से यह हलवा बन जाता है इंस्टंट हलवा भी कह सकते हैं और यह हलवा आम तौर पशस पको पसंद है तो आप ज़रूर बना के देखे और आपके बच्चों को और परिवाज जन्म को खिला के देखे आपका फीडबैक हमें जरूर भीजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को झाल झाल